Hello and welcome everyone, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत है। मैं धीरज यादव यहाँ पे आज आप लोग के साथ में डिस्कस करने वाला हूँ reasoning का एक बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर। जैसा कि आप लोग अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि आज हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं क्लॉक या फिर घड़ी। अगर मैं बात करूँ क्लॉक या फिर घड़ी की, तो कहीं ना कहीं आप लोगों को कैलेंडर और क्लॉक का काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार रहता है, जिसके ऊपर हम लोगों ने ऑलरेडी कैलेंडर की क्लास में डिस्कशन किया हुआ है। और अगर मैं बात करूं ये दो चैप्टर कहीं ना कहीं आपके लिए reasoning सेक्शन की अगर मैं बात करूं तो मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड चैप्टर्स भी हो जाते हैं, यानी कि कितना भी पढ़ो लेकिन एग्जाम में जाते हैं तो कुछ याद ही नहीं रहता कि क्या बन रहा है, कैसे बन रहा है। और ऐसा सिर्फ और सिर्फ इसलिए होता है कि कहीं ना कहीं अगर मैं कैलेंडर की बात करूँ तो आप लोग कोड्स के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं जो कि आपको याद नहीं रहते। और अगर मैं बात करूं क्लॉक की तो यहाँ पे आप लोग फॉर्मूले के ऊपर डिपेंडेंट रहते हो जो कि आपको एग्जाम हॉल में याद नहीं रहता है। तो जैसा कि अगर मैं बात करूं reasoning सेक्शन की, तो reasoning सेक्शन में हम लोगों ने किसी चैप्टर में किसी फॉर्मूले को रट्टा मारने की बिल्कुल भी कोशिश नहीं की। हाँ, फॉर्मूलों को हम लोगों ने जाना ज़रूर, लेकिन कहीं ना कहीं वो फॉर्मूले बनते कैसे हैं, उसका यूज़ कैसे करना है, और बहुत सारे ऐसे भी चैप्टर्स रहे हैं जहाँ पे आप ने वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस देखे जो कि आपके फॉर्मूले से डायरेक्टली बनने वाले ही नहीं हैं। क्लियर। और अगर मैं बात करूं क्लॉक की, तो यहाँ पे भी हम लोग एक भी सिंगल फॉर्मूला रटने वाले नहीं हैं, यानी कि यहाँ पे भी हम लोग फॉर्मूले की बात नहीं करेंगे, केवल और केवल हम लोग यहाँ पे कॉन्सेप्ट को समझने का प्रयास करेंगे और उसी से क्वेश्चंस को हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। और अगर बात करें कंपैरिजन की, तो फॉर्मूले से कहीं ना कहीं कम टाइम में हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, वो भी orally without using copy and pen. Clear. तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि यहाँ पे आपसे कौन-कौन से प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। चलिए, तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा question based on time interval, यानी कि कई बार आपको डायरेक्टली टाइम इंटरवल से रिलेटेड भी क्वेश्चन देखने को मिलता है। टाइम इंटरवल की अगर मैं बात करूं तो हिंदी में इसे हम लोग जानते हैं समय अंतराल के नाम से, समय अंतराल। क्लियर। टाइम इंटरवल के अलावा अगर मैं बात करूं तो हम लोग यहाँ पे बात करेंगे किसकी, एंगुलर डिस्टेंस की। एंगुलर डिस्टेंस की बात करें तो हिंदी में हम इसे कोणीय दूरी के नाम से जानते हैं।
इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसके अलावा हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे दिए गए समय पे कोण ज्ञात करना, यानी कि टाइम टू एंगल, यानी कि समय से कोण ज्ञात करना। क्लियर? इसके अलावा अगर हम बात करें तो हम लोग यहाँ पे एंगल टू टाइम, यानी कि दिए गए कोण से समय ज्ञात करना, यानी कि कोण से समय ज्ञात करना। और इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो एट लास्ट हम लोग यहाँ पे देखेंगे इनकरेक्ट क्लॉक, यानी कि हिंदी की बात करें गलत घड़ी। तो यानी कि हम लोग यहाँ पे इतने प्रकार के प्रश्नों की क्या करने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं। क्लियर? चलिए अब सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे टाइम इंटरवल की, तो टाइम इंटरवल का हम लोग यूज करेंगे अलग अलग आपके टाइप्स के क्वेश्चंस में, जहाँ पे आपको दो समय के बीच का क्या निकालना होगा, अंतर निकालना होगा, जिसको हम लोग इजीली क्या करेंगे, दिए गए समय के अनुसार दोनों का डिफरेंस लेकर के आसानी से निकाल लेंगे। तो इसके बारे में अभी मैं चर्चा यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ, डायरेक्टली हम लोग इसको क्वेश्चन में ही सीखेंगे या फिर कुछ एग्जाम्पल्स के माध्यम से इसमें हम लोग कुछ क्वेश्चंस को हल भी कर लेंगे। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ कोणीय दूरी की, यानी कि एंगुलर डिस्टेंस की, तो घड़ी की किसी भी सुई के द्वारा तय किया गया जो कोण होगा, यानी तय की गई जो दूरी होगी, उसको हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ हम लोग बात करें टाइम टू एंगल की, यानी कि किसी भी दिए गए समय पे आपके आवर हैंड और मिनट हैंड के बीच कितने अंश का कोण बन रहा है, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। या फिर अगर हम बात करें किसी भी टाइम ड्यूरेशन के बीच में आपको क्या दे दिया जाएगा, कोण दे दिया जाएगा, और हमें क्या बताना होगा, एग्जैक्ट टाइम बताना होगा कि कितने टाइम पे एग्जैक्टली दिए गए कोण को हम लोग यहाँ पे निकाल सकते हैं, या जो दिया गया कोण है वो कितने टाइम पे आपका बनता हुआ दिखाई देगा मिनट हैंड और आवर हैंड के बीच, यानी कि घंटे वाली सुई और मिनट वाली सुई के बीच। और इसके बाद हम लोग बात करेंगे इनकरेक्ट क्लॉक की, यानी कि गलत घड़ी की। जब घड़ी आपकी तेज या धीमी होती है तो उस पर आधारित कुछ कुछ क्वेश्चंस को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। चलिए अब बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे, चलिए टाइम इंटरवल से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर ही लेते हैं। जैसे हमने कहा बात करें हम लोग टाइम इंटरवल की, तो हमने कहा मंडे दोपहर एक बजे, ठीक है, यानी कि अगर हम मंडे की बात करें एक पीएम से लेकर के वेंसडे फोर पीएम के बीच का हमको क्या निकालना है, टाइम इंटरवल निकालना है या समय अंतराल निकालना है। या हमने कहा संडे ले लेते हैं eight fifteen A M to nine thirty P M, clear. इसी प्रकार से अगर हमने कहा Tuesday four P M to Saturday six P M, तो आपको करना क्या है, दिए गए समय के बीच का जो टाइम ड्यूरेशन है वो आपको यहाँ पे बताना है, यानी कि दिए गए समय के बीच का जो अंतर है वो आपको यहाँ पे बताना है। क्लियर। तो अगर हम बात करें एक दिन की, तो एक दिन का जो आपका समय अंतराल निकल करके आता है वो कितना आता है, चौबीस घंटे। अगर हम बात करें एक हफ्ते की, तो एक हफ्ते का जो आपका समय अंतराल निकल करके आएगा वो कितना आएगा, 168 आवर, यानी कि 168 आवर आपका एक हफ्ते के बीच का जो समय अंतराल होगा वो आपको देखने को मिलेगा। यानी कि अगर हम बात करें 24 इंटू सेवन की, तो यहाँ पे सेवन फोर ज़ा हो जाएगा एट और सेवन टू ज़ा हो जाएगा फोर्टीन प्लस टू सिक्सटीन, यानी कि 168 आवर्स आपको देखने को मिलेंगे एक हफ्ते के बीच के समय अंतराल के तौर पे। ठीक है, कई बार आपको क्वेश्चन में ऐसे भी दिया जाएगा कि अगर मैंने मान लीजिए बात किया कि इस मंडे से हम शुरुआत कर रहे हैं, मान लीजिए हमने कहा Monday two P M to next Monday ten P M, तो वहाँ पे ये डेटा आपको काफ़ी हेल्प करने वाला है। यानी कि मंडे टू पी एम से जब हम मंडे टू पी एम तक की बात करेंगे तो यहाँ पे आपका जो टाइम इंटरवल निकल करके आएगा वो कितना हो जाएगा, 168 आवर हो जाएगा। और यहाँ पे टू पी एम से टेन पी एम तक की बात करेंगे तो प्लस क्या हो जाएगा, एट आवर हो जाएगा। यानी कि टोटल की बात करें तो कितना हो जाएगा, 176 आवर्स। क्लियर। तो यानी कि वहां पे आपको ये डेटा क्या करेगा, हेल्प करेगा। अब जो बेसिक क्वेश्चंस यहाँ पे आपको दिए गए हैं, पहले हम लोग फटाफट से इसको क्या कर लेते हैं, हल कर लेते हैं, ताकि आपको आगे इस पर बेस्ड जो भी क्वेश्चंस, यानी कि इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड जो भी क्वेश्चंस होंगे जहाँ पे आपको समय अंतराल की आवश्यकता पड़ेगी, तो वहाँ पे आपको किसी प्रकार की कोई भी कठिनाई ना हो। क्लियर। तो यहाँ पे हमने निकाल लिया 176 आवर। अब हम बात करते हैं रविवार सुबह 8:15 से लेकर के रविवार रात 9:30 तक। तो 8:15 सुबह से 8:15 अगर हम बात करें इवनिंग की, तो टाइम कितना हो जाएगा, 12 घंटे का समय हो जाएगा। और 8:15 के बाद हम 1 घंटे 15 मिनट और ले रहे हैं, यानी कि हम 12 घंटे की बात करें तो शाम को आठ पंद्रह तक हो गए बारह घंटे प्लस वन आवर यानी कि नौ पंद्रह और प्लस बात करें तो कितना? फिफ्टीन मिनट। यानी कि सिंपली आप देख सकते हो यहाँ पे कितना हो रहा है टोटल टाइम तो हो रहा है तेरह घंटे और पंद्रह मिनट। तेरह घंटे और पंद्रह मिनट आपका क्या निकल करके आ रहा है? समय अंतराल निकल करके आ रहा है। जब हम बात करेंगे रविवार सुबह आठ पंद्रह से लेकर के रविवार रात नौ तीस तक की। क्लियर? चलिए, इसी प्रकार अगर मैं बात करूँ मंडे दोपहर एक बजे की, अगर हम बात करें मंडे के दोपहर एक बजे से लेकर के बुधवार के शाम चार बजे तक की, तो मंडे से दोपहर एक बजे से लेकर जब ट्यूसडे दोपहर एक बजे तक की आप बात करेंगे तो कितने घंटे हो गए? चौबीस घंटे हो गए। और जब हम वेंसडे दोपहर एक बजे तक की बात करेंगे तो चौबीस और घंटे जुड़ गए, यानी कि कितने घंटे हो गए? फोर्टी एट आवर्स हो गए। और जब एक बजे से चार बजे तक की बात करेंगे तो तीन अतिरिक्त घंटे आपको यहाँ पे देखने को मिले, यानी कि टोटल अगर हम बात करें टाइम की तो टाइम कितना हो गया यहाँ पे, टाइम इंटरवल इनके बीच का आ गया इक्यावन घंटे। इसी प्रकार अगर हम बात करें यहाँ पे ट्यूसडे फोर पी एम से लेकर के सैटरडे सिक्स पी एम तक की, तो ट्यूसडे के बाद देखिए क्या आएगा आपका, वेंसडे, थर्सडे, फ्राइडे और फिर उसके बाद सैटरडे, यानी कि चार दिन यहाँ पे आपको क्लियरली दिखाई दे रहे हैं। सैटरडे शाम कितने बजे तक? चार बजे तक, और उसमें दो घंटे और आपको क्या कर देने हैं, जोड़ देने हैं। तो चार दिनों का अगर हम समय अंतराल की बात करें तो 80 और 16 यानी कि छियानवे घंटे हो गए, और प्लस यहाँ पे आपको दो घंटे देखने को मिल रहे हैं, तो टाइम इंटरवल की बात करें तो कितना हो जाएगा, 98 आवर। टाइम इंटरवल कितना हो जाएगा यहाँ पे आपको 98 आवर आपको देखने को मिलेगा। तो टाइम इंटरवल का हम लोग यूज कहाँ करेंगे, यानी कि हम लोग यहाँ पे इनकरेक्ट क्लॉक की जब बात करेंगे तो टाइम इंटरवल की भी हम लोग बात करेंगे, और टाइम इंटरवल की हेल्प से क्वेश्चंस को हम लोग आसानी से बनाएंगे। क्लियर? चलिए, इसके बाद अगर हम बात करें एंगुलर डिस्टेंस की, तो एंगुलर डिस्टेंस को भी हम लोग यहाँ पे सीखेंगे। और सबसे पहले यहाँ पे हम लोग शुरुआत करेंगे टाइम टू एंगल, यानी कि दिए गए समय पर क्या करना, एंगल ज्ञात करना। और इसको सीखने के लिए हम लोग यहाँ पे क्लॉक से रिलेटेड कुछ बेसिक बातों को पहले क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। चलिए, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं किसकी, घड़ी की। तो ये हो गया आपका बारह छः तीन नौ दस ग्यारह एक दो चार पाँच सात आठ। क्लियर? ये हम लोग बात कर रहे हैं किसकी, क्लॉक की। और क्लॉक की अगर मैं बात करूं तो क्लॉक में आपको देखने को मिलता है कौन कौन, तो आपको देखने को मिलता है मिनट हैंड, आपको देखने को मिलता है कौन, आवर हैंड, और आपको देखने को मिलता है सेकंड हैंड। यानी कि तीन सुइयों की हम लोग यहाँ पे पहले चर्चा करेंगे, तीन सुइयों के बारे में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। सेकंड हैंड को मैं यहाँ पे अलग कलर से डिनोट कर देता हूँ, यानी कि व्हाइट कलर से। चलिए, तीन प्रकार के सुइयों की हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, चर्चा करेंगे।
ये हो गया आपका आवर हैंड और ये हो गया आपका मिनट हैंड। क्लियर? चलिए अब अगर हम बात करें इन तीनों ही सुइयों के बारे में, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं किसके बारे में। हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं मिनट हैंड के बारे में, जिसको हम लोग डिनोट करेंगे किससे, एम एच से। फिर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे आवर हैंड के बारे में, जिसको हम लोग डिनोट करेंगे डबल एच से। और इसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करेंगे किसके बारे में, सेकंड हैंड के बारे में, जिसको हम लोग डिनोट करेंगे एस एच से। क्लियर? चलिए तो फिलहाल के लिए फिलहाल के लिए हम लोग इसको हटाते हैं और बात करेंगे केवल और केवल किसके बारे में। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पे किसके बारे में, मिनट हैंड के बारे में, यानी कि मिनट वाली सुई के बारे में। अगर मैं बात करूं मिनट हैंड की, तो यानी कि अगर इसको हम मिनट हैंड माने तो मिनट हैंड अभी आपको दिखाई दे रहा है कहाँ पे, 12 पे दिखाई दे रहा है। और अगर मैं बात करूं मिनट हैंड की, चलिए मिनट हैंड की, तो दोबारा से मिनट हैंड 12 पे कब पहुंचेगा, तो आप कहेंगे कि सर एक घंटे बाद दोबारा से मिनट हैंड कहाँ पहुंच जाएगा, 12 पे पहुंच जाएगा। यानी कि जब ये 12 पे पहुंचेगा तो बताइए ये कितनी दूरी तय करेगा, यानी कि कोणीय दूरी की अगर हम बात करें, एंगुलर डिस्टेंस की हम बात करें, तो यहाँ से घूम करके जब ये वापस से 12 पर पहुंचेगा तो इस प्रकार आप देखेंगे कि ये क्या करेगा, 360 डिग्री का एंगल कवर करेगा, यानी कि 360 डिग्री का ये कोण क्या करेगा, बनाएगा। कब, जब ये 12 से दोबारा से कहाँ पे पहुंच जाएगा, 12 पे पहुंच जाएगा। और अगर हम बात करें एक घंटे के समय की, तो हम कह सकते हैं कि 60 मिनट में, यानी कि एक घंटे के ड्यूरेशन में जो मिनट हैंड है वो कितने डिग्री का कोण बनाता है या कवर करता है, तो आप कहेंगे 360 डिग्री का क्या करता है, कोण बनाता है या फिर कवर करता है। और इस 360 डिग्री के कोण को बनाने के लिए वह क्या करता है, तो वह चार डिवीजन, बारह डिवीजन से होकर के गुजरता है। तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह, यानी कि इसे 360 डिग्री के कोण को बनाने के लिए वो क्या करता है, 12 डिवीजन्स से होकर के गुजरता है। यानी कि अगर हम इस 360 को 12 भागों में बांटें तो हमें क्या मिल जाएगी, ईच डिवीजन की वैल्यू मिल जाएगी, जो कि आपको यहाँ पे कितनी देखने को मिलेगी, मिलेगी आपको 30 डिग्री। यानी कि हम कह सकते हैं कि ईच डिवीजन की वैल्यू कितनी हो गई, तो ईच डिवीजन की वैल्यू यहाँ पे आपको 30 डिग्री देखने को मिल रही है। और इस डिवीजन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको सब डिवीजन्स भी देखने को मिलेंगे, यानी कितने सब डिवीजन्स आपको देखने को मिलेंगे, तो आपको 5 सब डिवीजन्स देखने को मिलेंगे, 1 2 3 4 और 5। यानी कि प्रत्येक डिवीजन में आपको 5 क्या देखने को मिलेंगे, सब डिवीजन देखने को मिलेंगे। यानी कि इस 30 को भी अगर हम क्या करें, पाँच भागों में बांट दें तो आपको ईच सब डिवीजन की वैल्यू मिल जाएगी, जो कि कितना हो जाएगा, छः डिग्री हो जाएगा। और ईच अगर हम सब डिवीजन की बात करें तो एक मिनट के बराबर होता है। प्रत्येक सब डिवीजन की बात करें तो किसके बराबर होता है, एक मिनट के बराबर होता है। क्लियर? चलिए, यानी कि अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे प्रत्येक मिनट की बात करेंगे। अगर हम मिनट हैंड की बात करें तो देखिए 60 मिनट में ये 360 डिग्री का क्या बनाती है, कोण बनाती है या एंगल कवर करती है। तो अगर हम बात करें एक मिनट की, अगर हम एक मिनट की बात करें तो एक मिनट में यह 360 बटे 60 डिग्री का कोण क्या करेगी, कवर करेगी या बनाएगी, जिसकी वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, 6 डिग्री के बराबर हो जाएगी। तो हम कह सकते हैं कि मिनट हैंड के द्वारा एक मिनट में तय किया गया कोणीय दूरी या एंगुलर डिस्टेंस कितना है, तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं 6 डिग्री। क्लियर? यानी कि मिनट हैंड एक घंटे में कितने डिग्री चलता है, तो मिनट हैंड एक घंटे में चलता है 6 डिग्री। अब हम बात करेंगे आवर हैंड के द्वारा तय की गई कोणीय दूरी की। तो अगर हम बात करें यहाँ पे आवर हैंड की, चलिए उसको वहीं रहने देते हैं। तो ये हो गई बात किसकी, मिनट हैंड की। अब हम बात करेंगे यहाँ पे आवर हैंड की। ये हो गई बात किसकी, ये हो गई बात मिनट हैंड की। तो अगर हम बात करें आवर हैंड की, तो आवर हैंड आपका अभी कहाँ दिखाई दे रहा है, आपको 12 पे दिखाई दे रहा है, लेकिन जब हम एक घंटे बाद की बात करेंगे तो आवर हैंड आपका 12 से हट करके कहाँ चलाएगा, तो आवर हैंड आपका 12 से हट करके चलाएगा कहाँ पे, एक पे। 12 से हट करके कहाँ चलाएगा, एक पे, यानी कि एक डिवीजन की दूरी ये क्या करेगा, तय करेगा। समय की बात करें कितना समय लगेगा, तो आप कहेंगे एक घंटा, यानी कि अगर हम आवर हैंड की बात करें तो आवर हैंड आपका 60 मिनट में, 60 मिनट में कितने डिग्री का एंगल बना रहा है या कितने कोणीय दूरी तय कर रहा है, तो आप क्लियरली देख सकते हैं एक डिवीजन और एक डिवीजन की वैल्यू कितनी है, तो एक डिवीजन की वैल्यू है 30 डिग्री। यानी कि हम कह सकते हैं आवर हैंड आपका 60 मिनट में क्या करता है, 30 डिग्री का एंगल बनाता है। इसी प्रकार अगर हम बात करें आवर हैंड एक मिनट में कितने डिग्री का एंगल बनाएगा, तो आप देख सकते हैं आवर हैंड आपका एक मिनट में 30 बाई सिक्सटी डिग्री का क्या करेगा, एंगल बनाएगा, जिसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी वन बाई टू, या फिर आप इसको बोल सकते हैं पॉइंट फाइव डिग्री। क्लियर? या फिर आप इसको बोल सकते हैं पॉइंट फाइव डिग्री। यानी कि अगर हम बात करें घंटे वाली सुई की, तो घंटे वाली सुई एक घंटे में कितने डिग्री का एंगल बनाता है, तो पॉइंट फाइव डिग्री का क्या करता है, एंगल बनाता है। कौन, घंटे वाली सुई। अब हम बात कर लेते हैं किसकी, अब हम बात कर लेते हैं सेकंड हैंड की। अब हम बात कर लेते हैं सेकंड हैंड की। चलिए अब हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे किसके बारे में, सेकंड हैंड के बारे में। तो सेकंड हैंड की अगर मैं बात करूँ तो सेकंड हैंड यहाँ पे एक मिनट में, सेकंड हैंड एक मिनट में कितने डिग्री का एंगल बनाता है, तो एक मिनट में बनाता है 360 डिग्री का एंगल, यानी कि एक मिनट, यानी कि हम हर एक की वैल्यू मिनट के रेस्पेक्ट में देख रहे थे, तो सेकंड हैंड की वैल्यू हमें यहाँ पे डायरेक्टली मिलती हुई दिखाई दे रही है, यानी कि सेकंड हैंड आपका एक मिनट में कितने डिग्री का एंगल बनाता है, तो 360 डिग्री का एंगल बनाता है। और यहाँ पे जो भी वैल्यूज़ आपको दी गई हैं, जो भी वैल्यूज़ आपको यहाँ पे दिखाई दे रही हैं, सब वैल्यू कैसी है, एक मिनट में बनाई जाने वाली कोणीय दूरी, यानी कि हम बात करेंगे यहाँ पे किसकी, एक मिनट की, हम बात करें किसकी, एक मिनट की। यहाँ पे भी एक मिनट और यहाँ पे भी एक मिनट। क्लियर। अब हम क्या करेंगे, इनका थोड़ा सा कंपैरिजन करके देखेंगे। ये कुछ बेसिक बातें हैं जो आपको जान लेना क्या है, आवश्यक है क्वेश्चंस को आसानी से बना पाने के लिए। क्लियर। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ सबसे पहले मिनट हैंड की, तो जब हम मिनट हैंड और आवर हैंड का क्या करते हैं, कंपैरिजन करते हैं। जब हम क्या करते हैं, मिनट हैंड का कंपैरिजन किसके साथ में करते हैं, आवर हैंड के साथ में करते हैं। यदि यहाँ पे मैं मिनट हैंड और आवर हैंड का कंपैरिजन करूँ तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि जो आपका मिनट हैंड है वो क्या है, 12 टाइम फास्टर है किसके कंपैरिजन में, आवर हैंड के कंपैरिजन में। यानी कि मिनट हैंड आपका क्या है, आवर हैंड से 12 गुना क्या है, तेज है। क्यों तेज है, क्योंकि आवर हैंड आपका एक मिनट में आधे डिग्री का कोण बनाता है, जबकि मिनट हैंड आपका एक मिनट में 6 डिग्री का कोण बनाता है। क्लियर। इसी प्रकार अगर मैं बात करूं मिनट हैंड का कंपैरिजन जब करते हैं किसके साथ में, सेकंड हैंड के साथ में, तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि 60 टाइम्स क्या है, फास्टर है कौन आपका, सेकंड हैंड, यानी कि मिनट हैंड एक मिनट में 6 डिग्री का एंगल बनाता है। वहीं पे आपका आवर सेकंड हैंड एक मिनट में 360 डिग्री का एंगल बनाता है, यानी कि कह सकते हैं कि सेकंड हैंड क्या है, मिनट हैंड के तुलना में 60 गुना अधिक तेज है। और फाइनली अगर हम बात करें तो हम लोग यहाँ पे कंपैरिजन करेंगे किसका, हम लोग यहाँ पे कंपैरिजन करेंगे आवर हैंड से सेकंड हैंड का। तो यहाँ पे आप पाएँगे कि जो आपका सेकंड हैंड है वो क्या है, सात सौ बीस गुना क्या है, तेज है कंपैरिजन टू आवर हैंड। यानी कि जो सेकंड हैंड है वह घंटे वाली सुई की तुलना में क्या है, 720 गुना तेज है या फिर फास्ट है। ये हो गई बेसिक बातें किससे रिलेटेड, क्लॉक से रिलेटेड। क्लियर। चलिए अब इन्हीं हम लोग कॉन्सेप्ट्स का क्या करेंगे, इस्तेमाल करेंगे, यूज करेंगे क्वेश्चंस को हल करने के लिए। घड़ी हम यही वाली रख लेते हैं या चलिए दूसरी घड़ी बना लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। घड़ी की बात करें तो ये हो गया आपका 12, ये हो गया आपका 6, 3, 9, 10, 11, 1, 2, 4, 5, 7 और 8। क्लियर। अब हमने जितनी बातें सीखी उन्हीं बातों का इस्तेमाल करके उन्हीं बातों का हम लोग क्या करेंगे, यूज करेंगे क्वेश्चंस को बनाने के लिए। और सबसे पहले हम लोग यहाँ पे सीखेंगे क्या, टाइम टू एंगल, यानी कि दिए गए समय पे कोण ज्ञात करना। दिए गए समय पे हम लोग सीखेंगे कोण ज्ञात करना। तो टाइम की हम बात कर लेते हैं, किन किन समय पे हम लोग यहाँ पे कोण ज्ञात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे चार बज के तीस मिनट, दो बज के बीस मिनट, दो बज के चालीस मिनट, छः बज के पचास मिनट, आठ बज के पचास मिनट। फिर हम लोग बात करें तो छः बज के बीस मिनट, चार बज के दस मिनट, आठ बज के, इसको अभी नहीं डिस्कस करेंगे, इसके बारे में चर्चा करूंगा। यहाँ पे लिख लेते हैं दूसरा एक टाइम, दो बज के तीस मिनट। तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे, चलिए तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे छः बज के दस मिनट, यहाँ हम लोग बात करेंगे दस बज के तीस मिनट की, यहाँ हम लोग बात करेंगे दस बज के चालीस मिनट की। फिर इसके बाद अगर मैं बात करूं तो इसके बाद हम लोग बात करेंगे दो बज के दस मिनट, चार बज के बीस मिनट, छः बज के तीस मिनट, आठ बज के चालीस मिनट।
इसके बाद कुछ अतिरिक्त हम लोग यहाँ पे समय की बात करेंगे और जितने भी यहाँ पे टाइम लिखे गए हैं हर एक क्वेश्चन का आंसर हम लोग यहाँ पे ओरली निकालेंगे without using copy and pen. बस करना क्या है, हमें अपने दिमाग में कहीं ना कहीं घड़ी को छाप लेना है, घड़ी आपके दिमाग में छप जानी चाहिए। चलिए तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं चार बज के तीस मिनट की, यानी कि चार बज के तीस मिनट की अगर हम बात करें तो मिनट हैंड और आवर हैंड के बीच कितने डिग्री का कोण बनेगा, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं चार बजे की, सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें चार बजे की, तो चार बज के तीस मिनट पे, यानी कि अगर हम बात करें चार बज के तीस मिनट की, तो सबसे पहले तो आपका जो आवर हैंड है वो क्या होगा, चार के आसपास होगा। और मिनट हैंड की बात करें तो मिनट हैंड आपका क्या होगा, एग्जैक्टली छः पे होगा। मिनट हैंड का होगा, एग्जैक्टली छः पे होगा, लेकिन आवर हैंड आपका एग्जैक्टली फोर पे नहीं होगा। क्लियर? यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे मिनट हैंड की, तो मिनट हैंड बारह से, जब मिनट हैंड आपका कहाँ पे था, बारह पे था, तब तो आवर हैंड आपका एग्जैक्टली कहाँ पे रहा होगा, चार पे रहा होगा। लेकिन जैसे ही आपका मिनट हैंड क्या किया, मिनट हैंड आपका घूम करके बारह से घूम करके मिनट हैंड कहाँ पर आया, छः पर आया, तो ये डेफिनेटली चार पे नहीं होगी। यानी कि हम बात करें आवर हैंड की, यानी कि घंटे वाली सुई की, तो ये चार पे बिल्कुल भी नहीं देखने को मिलेगी। अब अगर हम बात करें यहाँ पे इनके बीच कितने डिग्री का कोण होगा या ये दोनों कितने डिग्री का कोण बनाएंगे, तो ध्यान दीजिए। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कितने डिवीजन का गैप है, तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि इनके बीच में दो डिवीजन का गैप है और ईच डिवीजन की वैल्यू हमें पता है कितने डिग्री होती है, तीस डिग्री होती है। प्रत्येक डिवीजन की वैल्यू कितने डिग्री होती है, तो प्रत्येक डिवीजन की वैल्यू होती है तीस डिग्री। यानी कि इनके बीच कोण बनना चाहिए कितने डिग्री का, साठ डिग्री का कोण बनना चाहिए। क्लियर? चलिए अब हम बात करें तो आवर हैंड बताओ, यहाँ पे मिनट हैंड ये एग्जैक्टली कहाँ पे होगी, छः पे होगी। और आवर हैंड क्या करेगा बताओ, मिनट की तरफ मूव करेगा कि मिनट से दूर मूव करेगा, तो आप कहेंगे कि आवर हैंड डेफिनेटली क्या करेगा, मिनट की तरफ मूव करेगा। तो हमने देखा था कि आपका आवर हैंड एक मिनट में कितनी दूरी तय करता है, तो आप कहेंगे आवर हैंड एक मिनट में आपका पॉइंट फाइव यानी कि आधा डिग्री की दूरी क्या करता है, तय करता है। तो जब आपका मिनट हैंड बारह पे रहा होगा तब ये एग्जैक्टली कहाँ पे रहा होगा, चार पे रहा होगा। लेकिन जैसे ही ये बारह से एक मिनट चला होगा तो ये आधा डिग्री मूव किया होगा अगले नंबर की ओर। जैसे ही ये दो मिनट चला होगा वैसे ही ये एक डिग्री मूव किया होगा। जैसे ही ये दस मिनट चलेगा वैसे ही ये पाँच डिग्री मूव करेगा। जैसे ही ये बीस मिनट चलेगा ये दस डिग्री मूव करेगा। और अभी ये कितना चल चुका है, ये तीस मिनट चल चुका है। तो आवर हैंड कितना चलेगा, तो आवर हैंड क्या करता है हमेशा मिनट के आधा, यानी मिनट हो गए तीस तो आवर हैंड कितना चलेगा, पंद्रह डिग्री चलेगा।
अब आपको ये बताना है कि आवर हैंड 15 डिग्री चलेगा तो मिनट की तरफ चलेगा कि मिनट से दूर चलेगा। तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि आवर हैंड किधर चलेगा, मिनट की तरफ चलेगा, यानी इनके बीच की जो कोणीय दूरी है वो अभी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। कितनी घट जाएगी, तो मिनट के आधी, मिनट हुए हैं 30 तो कोणीय दूरी घट के कितनी, यानी कि दो डिवीजन्स का गैप था, 60 डिग्री का कोण बनना चाहिए था, लेकिन आवर हैंड क्या करेगा, 15 डिग्री मिनट की तरफ मूव करेगा, यानी कि 60 में से 15 घटा दोगे तो आंसर कितना आ जाएगा, 45 डिग्री। ठीक है, अभी हमने बिल्कुल पहले ही क्वेश्चन की शुरुआत की है तो अभी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अभी हम लोग इन क्वेश्चंस को बिल्कुल ओरली और आसानी के साथ में बनाने वाले हैं। क्लियर, अभी तो पहले ही क्वेश्चन की शुरुआत है। चलिए, तो पहले क्वेश्चन के लिए उत्तर क्या आ जाएगा, 45 डिग्री आ जाएगा। फिर हम बात करेंगे दो बज के बीस मिनट की। क्लियर, तो दो बज के बीस मिनट की हम बात करें तो एक सुई कहाँ पे होगी, दो पे होगी, दूसरी सुई कहाँ पे होगी, चार पे होगी, यानी कि डिवीजन के गैप की बात करें तो कितने डिवीजन का गैप, तो यहाँ पे दो डिवीजन का गैप बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि कोण कितना बनेगा, तो कोण बेसिकली आपका कितना बनना चाहिए, 60 डिग्री का बनना चाहिए। लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करें आवर हैंड और मिनट हैंड की, तो देखिए ये हो गया आपका आवर हैंड, ये हो गया आपका मिनट हैंड। तो मिनट हैंड जब 12 पे रहा होगा तब तो ये एग्जैक्टली 2 पे रहा होगा, लेकिन मिनट हैंड जैसे ही 20 मिनट चला तो आवर हैंड भी कितना चल जाएगा, तो मिनट का आधा यानी कि 10 डिग्री आवर हैंड भी आपका चल जाएगा। मिनट की तरफ चलेगा कि मिनट से दूर चलेगा, तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं कि आवर हैंड क्या करेगा, मिनट की तरफ मूव करेगा। तो मिनट की तरफ मूव करेगा तो एंगल आप बताइए घटेगा कि बढ़ेगा, तो आप कहेंगे कि एंगल क्या हो जाएगा, घट जाएगा। कितना घटेगा, तो आप कहेंगे कि मिनट अगर 20 मिनट चला है मिनट वाली सुई, तो ऑब्वियस सी बात है घंटे वाली सुई कितना चलेगी, 10 डिग्री चलेगी। मिनट की तरफ की मिनट से दूर, तो आप कहेंगे मिनट की तरफ, यानी कि एंगल घट जाएगा। और एंगल की वैल्यू की बात करें तो कितना बचेगा, 50 डिग्री। क्लियर, यहाँ पे एंगल कितना बचेगा, 50 डिग्री। अब अगर मैं बात करूं अगले पूछे गए प्रश्न की, तो दो बज के तीस मिनट, तो बताइए एक सुई कहाँ पे होगी, तो आप कहेंगे एक सुई होगी दो पे, दूसरी सुई कहाँ पे होगी, तो दूसरी सुई होगी छः पे। दोनों के बीच में कितने डिवीजन्स का गैप है, तो दोनों के बीच में चार डिवीजन्स का गैप है। एक डिवीजन की वैल्यू की बात करें कितनी है, तो एक डिवीजन की वैल्यू है थर्टी डिग्री। चार डिवीजन की बात करेंगे तो चार डिवीजन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो चार डिवीजन की वैल्यू हो जाएगी 120 डिग्री। क्लियर, यानी कि 120 डिग्री का यहाँ पे कोण बनना चाहिए। लेकिन मिनट हैंड कितना चला है, तो मिनट हैंड चला है 30 मिनट, यानी कि आवर हैंड कितना चलेगा, तो आवर हैंड चलेगा 15 डिग्री। अब ये बताइए कि मिनट की तरफ चलेगा कि मिनट से दूर, तो आप कहेंगे मिनट वाली सुई क्या है, बड़े नंबर पे है, और आवर वाली सुई क्या है, छोटे नंबर पे है, यानी कि आवर वाली सुई मिनट की तरफ जाएगी। तो 120 में से 15 घटा दोगे तो वैल्यू कितनी मिल जाएगी, 105 डिग्री।
105 डिग्री। क्लियर? अब इसको देख भी लेते हैं। तो हमने कहा दो बज के तीस मिनट, तो ये हो गई आपकी आवर हैंड और ये हो गई आपकी मिनट हैंड। तो इनके बीच के अगर हम कोण की बात करें तो कितना बनना चाहिए था? बनना चाहिए था 120 डिग्री का कोण, लेकिन जैसे ही मिनट हैंड आपका घूम करके 6 तक पहुंची, यानी कि 30 मिनट की दूरी तय करी मिनट हैंड ने, तो आवर हैंड ने भी तो कुछ दूरी तय करी होगी और वो दूरी कितने के बराबर होगी? तो वो दूरी होगी आपकी 15 डिग्री के बराबर। यानी कि आवर हैंड मिनट की तरफ जाएगा और मिनट की तरफ जाएगा तो आपके एंगल की वैल्यू क्या हो जाएगी? आपके एंगल की वैल्यू घटती हुई दिखाई देगी, यानी कि आपको एंगल की वैल्यू क्या कर लेना है? घटा लेना है। कितना घटा लेना है? जितने मिनट हुए हैं उसका आधा। क्लियर? चलिए अब बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। छह बज के पचास मिनट, यानी कि एक सुई होगी छह पे, दूसरी सुई होगी कहाँ पे? दस पे। एक सुई छह पे, दूसरी सुई दस पे, तो हम बात करें कितने डिवीजन्स का गैप है, तो आप कहेंगे यहाँ पे चार डिवीजन्स का गैप है। और चार डिवीजन की वैल्यू की बात करें तो चार डिवीजन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 120 डिग्री। और यहाँ पे मिनट कितने हुए हैं, तो मिनट हो गए हैं 50, यानी कि आवर हैंड क्या करेगा? 25 डिग्री मूव करेगा। किधर मूव करेगा? तो बड़े नंबर की तरफ मूव करेगा, यानी कि मिनट की तरफ मूव करेगा। क्यों? क्योंकि मिनट हैंड होगा 10 पे और आवर हैंड होगा 6 पे। तो यहाँ पे कितना डिग्री हमें माइनस कर लेना था? हमें 25 डिग्री माइनस कर लेना था, यानी कि आंसर की बात करें तो आंसर कितना आ जाएगा? 95 डिग्री। यानी कि यहाँ पे ना हमें कॉपी चलाने की आवश्यकता है, ना हमें पेन चलाने की आवश्यकता है। इसको भी यहाँ पे बना के दिखा दे रहा हूँ, आप लोग देख सकते हो, यानी कि छह बज के पचास मिनट। तो अगर हम कहें ये आवर हैंड है और ये क्या है? मिनट हैंड है, तो आप क्लियरली देख सकते हैं 6 से 10 के बीच में कितने डिवीजन्स का गैप है, तो 4 डिवीजन का गैप है। एक डिवीजन की वैल्यू कितनी थी? तो 30 डिग्री थी। यानी कि बनना तो चाहिए कितने डिग्री का कोण? बनना तो चाहिए 120 डिग्री का कोण। लेकिन बताइए ये ऐसा कब होता? अगर यहाँ पे हम बात करें आवर हैंड की, तो आवर हैंड क्या अभी आपको एग्जैक्टली 6 पे दिखाई देगी? नहीं। एग्जैक्टली 6 पे कब रही होगी? जब मिनट हैंड आपका कहाँ रहा होगा? 12 पे रहा होगा। जैसे जैसे मिनट हैंड मूव करता जाएगा वैसे वैसे आवर हैंड भी आपका मूव करेगा। और मिनट हैंड कितना चल गया? मिनट हैंड आपका 50 मिनट चल गया। इट मीन्स आपका आवर हैंड कितना चल जाएगा? तो आवर हैंड भी आपका 25 डिग्री मूव कर जाएगा। किधर मूव कर जाएगा? तो मिनट की तरफ मूव कर जाएगा। यानी कि आंसर की बात करें तो आपको क्या कर लेना था? 25 डिग्री घटा लेना था। चलिए 25 डिग्री आपको माइनस कर लेना था। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की।
अगला प्रश्न पूछा है आठ बज के पचास मिनट, एक सुई आठ पे दूसरी सुई दस पे, कितने डिवीजन्स का गैप? तो दो डिवीजन्स का गैप। एक सुई आठ पे दूसरी दस पे दो डिवीजन का गैप, एंगल कितने डिग्री का बनना चाहिए? तो एंगल बनना चाहिए साठ डिग्री का। लेकिन मिनट हैंड चल गया है पचास मिनट, तो आवर हैंड कितना चलेगा? पच्चीस डिग्री चलेगा। और क्योंकि मिनट हैंड आपका क्या है, बड़े नंबर पे है, it means hour hand minute को क्या करेगा, फॉलो करेगा, यानी कि मिनट की तरफ मूव करेगा। तो हमें क्या कर लेना, साठ में से पच्चीस माइनस कर लेना है, यानी कि इसके लिए आंसर क्या आ जाएगा, पैंतीस डिग्री। आंसर क्या आ जाएगा, पैंतीस डिग्री। क्लियर, बात समझ में आई। चलिए कुछ और भी यहाँ पे टाइम दिए गए हैं, इसको भी हम लोग क्या करेंगे, ओरली निकालेंगे। और जो लोग सेशन को लेट से या बढ़ा करके देख रहे हैं वो लोग क्या करें, सेशन को पहले जा करके शुरू से देखें, ताकि जो बेसिक बातें हैं जिसका यूज़ करके हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन बना रहे हैं वो आपको बिल्कुल क्लियर हो, समझ में आ जाए, तब तो आप यहाँ पे क्वेश्चंस को आसानी से बना पाएंगे। ठीक है, चलिए तो हम बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की, यानी कि छह बज के बीस मिनट, तो एक सुई कहाँ पे होगी, छह पे होगी, दूसरी सुई कहाँ पे होगी, चार पे होगी। कितने डिवीजन का गैप, तो आप कहेंगे यहाँ पे ये हो गया छह बज के बीस मिनट का टाइम। तो अगर हम बात करें यहाँ पे आवर हैंड की, तो क्या आवर हैंड एग्जैक्टली छः पे होगी? तो आवर हैंड एग्जैक्टली छः पे कब रही होगी, जब आपका मिनट हैंड कहाँ रहा होगा, बारह पे रहा होगा। मिनट हैंड जब बारह पे रहा होगा तब आपके घंटे वाली सुई एग्जैक्टली कहाँ रही होगी, छः पे रही होगी। लेकिन जैसे ही मिनट हैंड दस मिनट मूव करेगा तो आवर हैंड कितना मूव करेगा, पाँच डिग्री। मिनट हैंड जैसे ही आपका बीस मिनट मूव किया तो आवर हैंड क्या करेगा, दस डिग्री मूव करेगा। और इस बार बताओ मिनट की तरफ जाएगा कि मिनट से दूर जाएगा, तो आप कहेंगे इस बार आवर हैंड क्या करेगा, मिनट से दूर जाएगा। और मिनट से दूर जाएगा तो बताओ एंगल बढ़ेगा कि एंगल घटेगा, तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं एंगल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। यानी कि हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एंगल को इस बार ऐड करेंगे। कितना ऐड करेंगे, तो जितने मिनट है उसका आधा, जितने मिनट है उसका आधा। तो दो डिवीजन में एंगल बनना चाहिए था कितने डिग्री का, 60 डिग्री का, यानी कि मिनट हैंड कितना चल गया, 20 मिनट, तो 10 डिग्री का एंगल क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा। यानी कि वैल्यू की हम बात करें तो इस बार कितना हो जाएगा, 70 डिग्री। वैल्यू कितनी आ जाएगी, 70 डिग्री, यानी कि 70 डिग्री। क्लियर। अगर हम बात करें अगले पूछे गए समय की, तो आपको बताना है चार बज के दस मिनट पे दोनों सुइयों के बीच में कितने डिग्री का कोण बनेगा। तो हम बात करेंगे सबसे पहले डिवीजन की। तो एक सुई होगी दो पे, दूसरी सुई होगी चार पे, दो डिवीजन का गैप है, यानी कि एंगल कितने डिग्री का बन रहा है, तो एंगल बन रहा है आपका सिक्सटी डिग्री का। मिनट हैंड कितना चला है, मिनट हैंड दस मिनट चला है, तो आवर हैंड क्या करेगा, आवर हैंड पाँच डिग्री मूव करेगा। बताइए मिनट की तरफ चलेगा कि मिनट से दूर चलेगा, तो आप कहेंगे इस बार आवर हैंड क्या है, एक बड़े नंबर पे है, यानी कि मिनट वाली सुई आवर हैंड के पीछे है, यानी कि आवर हैंड क्या करेगा, मिनट वाली सुई से आगे की ओर मूव करेगा, यानी कि पाँच डिग्री इस बार आप क्या करेंगे, जोड़ देंगे। किसमें जोड़ देंगे, तो सिक्सटी में जोड़ देंगे, यानी कि इस बार वैल्यू कितनी मिल जाएगी, सिक्सटी फाइव डिग्री।
हम बात करेंगे छह बज के दस मिनट की, तो एक सुई होगी दो पे, दूसरी सुई होगी छह पे, कितने डिवीजन का गैप है? तो यहाँ पे चार डिवीजन का गैप आपको देखने को मिल रहा है। एक डिवीजन की वैल्यू की बात करें तो एक डिवीजन की वैल्यू होती है थर्टी डिग्री, चार डिवीजन की वैल्यू होगी वन ट्वेंटी डिग्री। एक सुई होगी छह पे, दूसरी सुई होगी दो पे, यानी कि यहाँ पे दस मिनट, मिनट वाली सुई क्या करी है, दस मिनट का डिस्टेंस कवर करी है, यानी कि आवर हैंड क्या करेगा, पांच डिग्री मूव करेगा, मिनट की तरफ मूव करेगा कि मिनट से दूर, तो मिनट से दूर मूव करेगा। और यहाँ पे एंगल क्या करेंगे हम लोग, जोड़ देंगे तो वैल्यू आ जाएगी कितनी, एक सौ पच्चीस डिग्री। अगले टाइम की बात करें तो दस बज के तीस मिनट, यानी कि एक सुई होगी दस पे, दूसरी सुई होगी छह पे, कितने डिवीजन का गैप, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि चार डिवीजन का गैप बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करें चार डिवीजन की वैल्यू की, तो चार डिवीजन की वैल्यू होती है 120 डिग्री और यहाँ पे मिनट हैंड चला है कितना, तीस मिनट, यानी कि आवर हैंड क्या करेगा, पंद्रह डिग्री मूव करेगा, मिनट की तरफ मूव करेगा कि मिनट से दूर। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जो आपका आवर हैंड है वो क्या है, एक बड़े नंबर पे है। आवर हैंड क्या है, एक बड़े नंबर पे है, यानी कि इस बार आवर हैंड क्या करेगा, मिनट से दूर मूव करेगा। आवर हैंड क्या करेगा, मिनट से दूर मूव करेगा। क्यों? क्योंकि मिनट हैंड जब बारह पे था तब तो ये एग्जैक्टली दस पे था, लेकिन मिनट हैंड जैसे ही घूमते हुए छः तक पहुंचा तो ये भी क्या करेगा, हर एक मिनट के साथ आधा डिग्री मूव करेगा। और इस बार एंगल की अगर हम बात करें तो एंगल बताइए बढ़ेगा कि घटेगा, तो आप क्लियरली देख सकते हैं एंगल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, यानी कि एंगल हमें क्या कर लेना है, जोड़ लेना है। कितना जोड़ना है, मिनट का आधा। तो मिनट कितना हुआ है, तीस, यानी कि मिनट का आधा पंद्रह डिग्री का एंगल हमें जोड़ लेना था। किसमें जोड़ लेना था, तो एक सौ बीस में। वैल्यू की बात करें तो कितनी आ जाएगी, एक सौ पैंतीस डिग्री। क्लियर, एक सौ पैंतीस डिग्री का कोण बनेगा आवर हैंड और मिनट हैंड के बीच। अगर हम बात करें किस टाइम पे, तो दस बज के तीस मिनट पर। क्लियर, अगले पूछे गए समय की बात करें तो दस बजकर चालीस मिनट, एक सुई होगी दस पे, दूसरी सुई होगी आठ पे, कितने डिवीजन का गैप है, तो दो डिवीजन का गैप है। दो डिवीजन की वैल्यू किसके बराबर, तो दो डिवीजन की वैल्यू होती है साठ डिग्री के बराबर। और मिनट हैंड चल गई है चालीस मिनट, तो आवर हैंड चलेगा बीस डिग्री। मिनट की तरफ चलेगा कि मिनट से दूर, तो क्लियरली देख सकते हो आवर हैंड बड़े नंबर पे है, यानी कि मिनट से दूर जाएगा। तो आपको क्या कर लेना था, बीस जोड़ लेना था। किसमें जोड़ लेना था, तो साठ में जोड़ लेना था, यानी कि आंसर क्या आ जाएगा, अस्सी डिग्री, यानी कि अस्सी डिग्री। क्लियर, तो आपने देखा कि कब आपको एंगल जोड़ना है और कब आपको एंगल घटाना है। बाकी डिवीजन के हिसाब से आप यहाँ पे बेसिक आइडिया लगा सकते हैं कि दोनों के बीच में कितने डिग्री का कोण बनेगा। बस आपको या तो मिनट का आधा जोड़ना होगा या तो मिनट का आधा क्या कर देना होगा, घटा देना होगा। ठीक है ना। चलिए अगला अगर मैं बात करूं, जब दोनों सुइयां क्या होंगी, एक ही नंबर पे होंगी तब, जब दोनों सुई क्या होंगी, एक ही नंबर पे होगी, तो इसके बारे में भी हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, चर्चा करेंगे। चलिए इसको मैं यहाँ से हटा के इधर लगा रहा हूं। चलिए तो इस बार आपको टाइमिंग क्या दिया गया है, दो बज के दस मिनट, दो बज के दस मिनट। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दो बजे की। तो यहाँ पे आपको दो बजता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन जब हम बात करेंगे दो बज के दस मिनट की, तो अगर हम बात करें डिवीजन्स के गैप की, तो आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि दो बज के दस मिनट पे कितने डिवीजन का गैप, तो आप कहेंगे यहाँ पे जीरो डिवीजन का गैप बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि एक भी डिवीजन का गैप यहाँ पे बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, जीरो डिवीजन का गैप है। तो जीरो डिवीजन के गैप की अगर हम बात करें तो एंगल भी बनना चाहिए था जीरो डिग्री का। लेकिन ध्यान दीजिए, जब हम बात करेंगे यहाँ पे मिनट वाली सुई की, तो मिनट वाली सुई जब यहाँ से चल करके दो तक पहुंचेगी तो बताओ क्या आवर हैंड यहीं पे रुका रहेगा क्या? तो आवर हैंड यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं रुका रहेगा। आवर हैंड क्या कर जाएगा, आगे मूव कर जाएगा। तो एक मिनट अगर ये आगे चला तो ये आधा डिग्री मूव किया, ये दो मिनट चला तो ये एक डिग्री मूव किया, तो ये दस मिनट चला तो बताओ आवर हैंड कितना मूव कर जाएगा आगे, पाँच डिग्री। यानी कि जब मिनट हैंड दस मिनट चला तो आवर हैंड पाँच डिग्री मूव कर गया। बताओ मिनट से दूर जाएगा कि मिनट की तरफ आएगा? तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि मिनट हैंड तो आवर की तरफ गया, लेकिन आवर हैंड क्या कर गया, उस स्थान से आगे की ओर बढ़ गया, यानी कि पाँच डिग्री आगे बढ़ गया। तो ध्यान दीजिए, जब कभी भी आपको एक ही नंबर पे दोनों सुइयां दिखाई दें तो जो एंगल बनेगा वो हमेशा कितना बनेगा, मिनट का आधा। एंगल हमेशा आपका कितना बनेगा, मिनट का हाफ। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे 20 मिनट की, जैसे हमने कहा चार बज के बीस मिनट, तो ये वाली सुई जैसे ही घूम करके चार तक आएगी, यानी कि 20 मिनट की दूरी तय करके आवर हैंड के पास तक पहुंचेगी, वैसे ही आवर हैंड क्या करेगा, 10 डिग्री आगे की ओर बढ़ चुका होगा। यानी कि 20 मिनट ये चलेगा तो एंगल बनेगा 10 डिग्री का। अगला आपको टाइम दिया गया छह बज के तीस मिनट। तो देखो आवर हैंड एग्जैक्टली छह पे है, कब, जब मिनट हैंड आपका बारह पे है। लेकिन जैसे ही मिनट हैंड आपका 30 मिनट की दूरी तय करेगी, वैसे ही आवर हैंड आपका क्या करेगा, 15 डिग्री का एंगल कवर करेगा, यानी कि आगे की ओर चल जाएगा। और एंगल दोनों के बीच में कितने डिग्री का बनेगा, तो एंगल दोनों के बीच में बनेगा 15 डिग्री का, यानी कि मिनट का हाफ। नेक्स्ट वन अगर मैं बात करूं आठ बज के चालीस मिनट, तो एक सुई आठ पे और दूसरी सुई भी आठ पे, यानी कि जीरो डिवीजन का गैप। जीरो डिवीजन का गैप तो मैंने क्या कहा, जब दोनों सुइयां एक ही नंबर पे हो तो एंगल जो बनेगा वो हमेशा क्या बनेगा, मिनट का हाफ। यानी कि 40 मिनट अगर मिनट हैंड चली है तो आवर हैंड 20 डिग्री आगे मूव कर चुका होगा, यानी कि एंगल कितने डिग्री का बनेगा, तो एंगल बनेगा यहाँ पे 20 डिग्री का। क्लियर, कोई भी कठिनाई यहाँ पे नहीं होने वाली। अब हम लोग यहाँ पे कुछ अन्य दिए गए समय पर क्या करेंगे, एंगल ज्ञात करना सीखेंगे। जैसे अगर मैं बात करूं दो बज के चालीस मिनट, फिर हम लोग बात करेंगे आठ बज के दस मिनट, फिर हम लोग बात करेंगे तीन बज के पैंतालीस मिनट और फिर हम लोग बात करेंगे नौ बज के पंद्रह मिनट की, फिर हम लोग बात करेंगे चार बज के पचास मिनट की और फिर हम लोग बात करेंगे दस बज के बीस मिनट की। क्लियर? चलिए यहाँ पे भी हम लोग समझने का प्रयास करते हैं और कुछ और महत्वपूर्ण बातों को यहाँ पे हम लोग सीखेंगे। कॉन्सेप्ट की बात करें तो कोई फॉर्मूला कुछ भी नहीं रटना है, बेसिक जो आपको बताया है उसी से हम लोग यहाँ पे पूछे गए प्रश्नों का भी उत्तर निकालेंगे। बस कुछ एक बातों का आपको क्या ले लेना है, यहाँ पे ध्यान रख लेना है और इसके बाद आपको क्वेश्चन आसानी से बनते हुए दिखाई देंगे। जैसे अभी तक हमने बनाया वैसे ही आगे भी बनाएंगे। जब हम बात करते हैं दो बज के चालीस मिनट की, जब हम बात करते हैं दो बज के चालीस मिनट की, तो बताओ ये टाइमिंग आपको अभी क्या दिखाई दे रहा है, तो आप कहेंगे कि अभी दो बजे यहाँ पे आपको घड़ी में दिखाई दे रहा है टाइम। अब दो बज के हम चालीस मिनट की बात करेंगे तो बताइए कितने डिवीजन्स का गैप होगा, तो आप कहेंगे छः डिवीजन्स का गैप आपको बनता हुआ दिखाई देगा। यानी कि ये वाली सुई यहाँ से घूम करके कहाँ तक आ जाएगी, आठ तक आ जाएगी, यानी कि छः डिवीजन्स का गैप आपको बनता हुआ दिखाई देगा। छः डिवीजन्स के अगर हम गैप की बात करें तो बताइए कितने डिग्री का एंगल बनेगा, तो आप कहेंगे 180 डिग्री का क्या बनेगा, एंगल बनेगा। क्लियर? अब अगर मैं बात करूं 180 डिग्री का एंगल बनेगा और यहाँ पे हम बात करें जब मिनट हैंड अगर आपका 40 मिनट चला है तो आवर हैंड कितना चलेगा, तो आप कहेंगे आवर हैंड कितना चलेगा, 20 डिग्री चलेगा। तो मिनट की तरफ चलेगा कि मिनट से दूर, तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि मिनट की तरफ चलेगा, यानी कि इस बार 20 डिग्री क्या करना होगा आपको, माइनस कर देना होगा। यानी कि वैल्यू की बात करें तो कितना आ जाएगा, 160 डिग्री, 160 डिग्री, और आपका उत्तर क्या हो जाएगा, 160 डिग्री। ठीक है, चलिए, लेकिन अगर मैं बात करूं अगले पूछे गए प्रश्न की, जब मैं बात करता हूं आठ बज के दस मिनट की, तो ध्यान दीजिए कितने डिवीजन का गैप है, तो अभी भी आप कहेंगे कि अभी भी गैप कितने डिवीजन का हो रहा है, अभी भी गैप हो रहा है आपका छह डिवीजन का। क्लियर? आठ बज के दस मिनट की बात करें तो ये सुई अभी तो कहाँ एग्जैक्टली आठ पे है, लेकिन जैसे ही आपका मिनट हैंड बारह से घूम करके कहाँ पे आएगा, दो पे आएगा, तो डेफिनेटली आपका आवर हैंड भी क्या कर जाएगा, मूव कर जाएगा आगे की ओर। कितना मूव कर जाएगा, तो पाँच डिग्री मूव कर जाएगा। यानी कि छह डिवीजन का जब गैप था तो एंगल कितने डिग्री का बन रहा था, तो एंगल बन रहा था आपका 180 डिग्री का। लेकिन जैसे ही मिनट हैंड क्या किया आपका 10 मिनट चला, वैसे ही आवर हैंड क्या कर गया आपका 5 डिग्री मूव कर गया आगे की ओर। और इस बार एंगल बताओ जुड़ेगा कि घटेगा, तो आप क्लियरली देख सकते हैं एंगल क्या हो जाएगा, जुड़ेगा। यानी कि वैल्यू की बात करें तो क्या कर देना था आपको, प्लस फाइव डिग्री कर देना था। आंसर आपका क्या आ जाएगा 185 डिग्री, जो कि क्या होगा, गलत आंसर होगा।
जो कि क्या होगा, गलत आंसर होगा। क्यों गलत आंसर होगा, क्या यहाँ पे कुछ हमने मिस्टेक करी? तो हमने तो बिल्कुल वैसे ही प्रोसेस फॉलो किया जो अभी तक हम करते आ रहे थे, बिल्कुल आपको करना भी वही है, लेकिन यहाँ पे हमें ध्यान देना है प्रश्न के भाषा पे, लैंग्वेज पे। क्लियर? प्रश्न में यदि आपसे पूछ लेता है क्या, रिफ्लेक्स एंगल, परावर्तित कोण, ठीक है, यदि प्रश्न में आपको दे दिया गया है कि आठ बज के दस मिनट पर मिनट हैंड और आवर हैंड के बीच में कितने डिग्री का क्या बनेगा, रिफ्लेक्स एंगल बनेगा या परावर्तित कोण बनेगा, तब तो वैल्यू आप कितनी बताएंगे, एक सौ पिचासी डिग्री बताएंगे। लेकिन अगर आपसे केवल और केवल एंगल लिख करके क्वेश्चन में पूछा है तब आपको क्या करना होगा, इस एक सौ पिचासी को 360 में से माइनस करना होगा और इसको माइनस करने के बाद आपको वैल्यू मिलेगी 175 डिग्री, 175 डिग्री। तो ध्यान ये रखना है कि जब कभी भी आपके एंगल की वैल्यू मोर देन 180 आ जाएगी तो आपको क्या कर लेना है, उस वैल्यू को 360 में से माइनस कर देना है। लेकिन यहाँ पे हम बात कर रहे हैं एग्जैक्टली 6 डिवीजन के गैप की, तो ध्यान दीजिए जब कभी भी आपका 6 डिवीजन के गैप से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको क्या कर लेना है, केवल और केवल 180 में से आपको क्या कर देना है, मिनट का आधा घटा देना है। 180 में से क्या कर लेना है, मिनट का आधा आपको घटा देना है। इसको रटना नहीं है, रीजन भी मैं यहाँ पे बता रहा हूँ क्यों ऐसा हो रहा है, क्योंकि जब वैल्यू 180 से क्या आ गई, ज़्यादा आ गई, तो आपने उसको 360 में से माइनस किया तो वैल्यू आपको कितनी ज़्यादा मिल रही थी, 5 ज़्यादा मिल रही थी, तो 180 से कितनी कम हो जाएगी, 5 कम हो जाएगी, यानी कि आंसर आपको क्या मिल जाएगा, 175 डिग्री मिल जाएगा। क्लियर? तो जैसे अगर हम बात करें तीन बज के पैंतालीस मिनट की, हम बात करें तीन बज के पैंतालीस मिनट की, तो एक सुई 3 पे, दूसरी हो जाएगी कहाँ पे, 9 पे। दोनों के बीच के अगर हम कोण की बात करें तो इस बार क्या करेगी, आवर हैंड आपका मिनट की तरफ जाएगी। क्यों? क्योंकि मिनट हैंड आपका बड़े नंबर पे है, तो यानी कि क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे साढ़े बाईस डिग्री आपको माइनस कर लेना था। किसमें से माइनस कर लेना था, तो आपको माइनस कर लेना था 180 में से। 180 में से साढ़े बाईस माइनस करना है तो 180 में से पहले 20 माइनस कर लेंगे तो कितना आ जाएगा 160, और फिर ढाई और घटा लेंगे तो one, one fifty seven point five, one fifty seven point five यहाँ पे आपको आंसर मिल जाएगा इस वाले प्रश्न के लिए। लेकिन जब हम बात करेंगे नौ बज के पंद्रह मिनट की, तो यहाँ पे आपको एंगल मिलेगा कितने का, 187.5 डिग्री का। क्यों? क्योंकि एक सुई 9 पे, दूसरी 15 पे, तो जब आपका मिनट हैंड 15 मिनट चलेगी तो आपका आवर हैंड क्या करेगा, साढ़े सात डिग्री मूव कर जाएगा आगे की ओर, यानी कि एंगल जो बनेगा वो कितने डिग्री का बनेगा, वो 187.5 डिग्री का बनेगा। लेकिन मैंने आपको कहा कि 180 से ज़्यादा की वैल्यू जो होती है वो किसकी होती है, वो रिफ्लेक्स एंगल की वैल्यू होती है। और हमें एंगल ज्ञात करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें इसको 360 में से माइनस करना पड़ेगा। तो आपको ऐसा करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं, आप केवल 15 का आधा क्या करिए, साढ़े सात आप घटा दीजिए किसमें से, 180 में से, तो वैल्यू मिल जाएगी आपको 172.5 फाइव डिग्री। क्लियर? इसी प्रकार हम बात करेंगे चार पचास की, तो 180 में से 25 घटा देना है, तो 180 में से 20 गए 60 और 5 और घटा दिए तो 155 डिग्री। फिर हम बात करेंगे दस बज के बीस मिनट की, तो एक सुई दस पे, दूसरी कहाँ पे, चार पे, यानी कि छह डिवीजन का गैप। तो इस बार क्या करना है आपको, मिनट का आधा यानी कि 10 माइनस कर देना है 180 में से, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, 170 डिग्री आपको वैल्यू देखने को मिलेगी दस बज के बीस मिनट पे मिनट हैंड और आवर हैंड के बीच का अंतर। क्लियर? चलिए कुछ और इंपॉर्टेंट बातों को हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। चलिए तो अगर हम बात करें यहाँ पे कुछ और क्वेश्चंस की, तो जैसे कि मैंने आपसे कहा, कुछ टाइम दे देता हूँ, दो बज के चालीस मिनट, तीन बज के पचास मिनट और ले लेते हैं एक बज के पचास मिनट और एक बज के चालीस मिनट। चलिए अगर ये आपको मैंने टाइम दिया और मैंने कहा कि मिनट हैंड और आवर हैंड के बीच का क्या निकालना है, आपको एंगल निकालना है दिए गए समय पर। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं पहले पूछे गए प्रश्न की, यानी कि दो बज के चालीस मिनट की। तो दो बज के चालीस मिनट की बात करें तो एक सुई कहाँ होगी, दो पे होगी, दूसरी सुई कहाँ पे होगी, आठ पे होगी। तो इसके बारे में हमने ऑलरेडी चर्चा किया हुआ है कि जब क्या होगा, छह डिवीजन का गैप होगा, जब छह डिवीजन का क्या होगा, गैप होगा, तो जो वैल्यू आएगी वो हमेशा क्या करना है, 180 में से मिनट का आधा घटा देना है, यानी कि आंसर यहाँ पे आपको 160 देखने को मिलेगा। इसके बारे में हमने ऑलरेडी चर्चा की हुई है। लेकिन जब हम बात करेंगे तीन बज के पचास मिनट की, जब हम बात करेंगे एक बज के पचास मिनट की, जब हम बात करेंगे एक बज के चालीस मिनट की, यानी कि जब वैल्यू क्या हो, मोर देन सिक्स डिवीजन, आपको यहाँ पे क्या हो, छह डिवीजन से अधिक का गैप देखने को मिले। जब आपको छह डिवीजन से अधिक का गैप देखने को मिले, जैसे कि हम बात करेंगे तीन बज के पचास मिनट की, तो घड़ी में अभी आपको तीन बजता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन जैसे ही मिनट वाली सुई घूम करके कहाँ पहुंचेगी, दस पे पहुंचेगी, तो ऑब्वियस सी बात है तीन वाली सुई एग्जैक्टली तीन पे आपको दिखाई नहीं देगी, ये क्या कर जाएगी, आगे की ओर मूव कर जाएगी। यानी कि जब हम बात करेंगे तीन बज के पचास मिनट की, तो देखिए दोनों के बीच कितने डिवीजन का गैप, तो एक सुई तीन पे दूसरी दस पे, दोनों के बीच में सात डिवीजन का आपको गैप दिखाई दे रहा है, यानी कि एंगल कितने डिग्री का बनेगा, 210 डिग्री का बनेगा। क्लियर? अब मिनट हैंड आपका क्या किया, 50 मिनट चला है, तो ऑब्वियस सी बात है आवर हैंड क्या करेगा, मिनट की तरफ मूव करेगा। कितना मूव करेगा, तो मिनट का आधा यानी कि 25 डिग्री मूव करेगा।
तो अगर हम बात करें 210 में से हम क्या करेंगे, 25 डिग्री को माइनस करेंगे तो 10 में से 0 में से 5 गया 5 0, यानी कि 10 में से 2 गया यानी कि 8, और यहाँ पे आ जाएगा 1। आपको वैल्यू कितनी देखने को मिल रही है, तो वैल्यू देखने को मिल रही है आपको यहाँ पे एक सौ पिचासी डिग्री, एक सौ पिचासी डिग्री यानी कि मोर देन 180 डिग्री आपको यहाँ पे वैल्यू देखने को मिल रही है। क्लियर? तो ऐसे केस में अगर आपसे पूछा गया क्वेश्चन में क्या एंगल, क्वेश्चन में अगर आपसे पूछा गया है angle between minute hand and hour hand और टाइम आपको दिया गया है तीन बज के पचास मिनट, तो अगर आपको एंगल लिख करके क्वेश्चन पूछा गया है और आपकी वैल्यू कितनी आ रही है मोर देन 180 आ रही है, तो इस केस में क्या करोगे आप, इसको 360 में से माइनस करोगे। इसको आप 360 में से माइनस करोगे यानी कि वैल्यू कितनी आ जाएगी आपका 175 डिग्री आ जाएगा। क्लियर? अगर हम बात करें अगले पूछे गए क्वेश्चन की, तो एक बज के पचास मिनट, तो एक सुई एक पे दूसरी सुई दस पे कितने डिवीजन का गैप, तो 9 डिवीजन का गैप, नौ तरीक सत्ताईस यानी कि 270 डिग्री ये हो गए। फिर हम बात करें 50 का आधा 25 क्या कर लेना था आपको, माइनस कर लेना था, यानी कि अगर हम वैल्यू की बात करें तो 70 में से 20 घटाओगे तो हो जाएगा आपका 50 और 5 और घटा दोगे तो 45, यानी कि 245 डिग्री आपका आंसर आ रहा है। लेकिन 245 डिग्री जो वैल्यू है वो एंगल की वैल्यू नहीं है, वो किसकी वैल्यू है, वो रिफ्लेक्स एंगल की वैल्यू है। जब आपसे रिफ्लेक्स एंगल अगर स्पेशली मेंशन नहीं किया है क्वेश्चन में तो आपको क्या कर लेना, इस वैल्यू को 360 में से माइनस कर लेंगे। आप इस वैल्यू को क्या कर लेंगे, 360 से माइनस कर लेंगे। इसको थोड़ा सा प्रैक्टिकली समझने का प्रयास करते हैं। देखिए मैंने कहा तीन बज के एक बज के पचास मिनट, एक बज के पचास मिनट, यानी कि हम क्या ज्ञात कर रहे हैं, हम ये वाले एंगल की वैल्यू ज्ञात कर रहे हैं, जबकि अगर आप देखें तो दूसरा एंगल आपको इधर से भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इस वाले एंगल की वैल्यू की हम बात करें तो इस वाले एंगल की वैल्यू क्या हो जाएगी, मोर देन 180 हो जाएगी, इसलिए हमें ये वाला कंसीडर नहीं करना, हमें इस बार कौन सा वाला कंसीडर करना है, ये वाला एंगल कंसीडर करना है, जो कि हम कैसे निकाल सकते हैं, तो हम यहाँ पे 360 में से माइनस कर देंगे इस वाले वैल्यू को। तो ऑब्वियस सी बात है, हमें पता है कि पूरे की वैल्यू कितनी है, 360 है, तो 360 में से हम इस वाले वैल्यू को माइनस कर देंगे तो ऑब्वियस सी बात हमें ये वाली वैल्यू मिल जाएगी। तो जब तक आपको क्वेश्चन में रिफ्लेक्स एंगल करके क्वेश्चन ना पूछा जाए तब तक आपकी जो वैल्यू है वो मोर देन 180 नहीं हो सकती। अब एक और सवाल की अगर मैं बात करूं, मान लेते हैं आपसे प्रश्न पूछा दो बज के बीस मिनट पे मिनट और आवर हैंड के बीच में रिफ्लेक्स एंगल यानी कि परावर्तित कोण ज्ञात कीजिए। तो दो बज के बीस मिनट एक सुई दो पे होगी, दूसरी चार पे होगी। अगर हम बात करें डिवीजन्स की तो दो डिवीजन का गैप मतलब साठ डिग्री का एंगल। दो पे कौन है आपका? आवर हैंड है, मिनट हैंड क्या है? आवर हैंड से आगे है, यानी कि एंगल क्या हो जाएगा इस बार घटेगा। कितना घटेगा? दस डिग्री घटेगा। वैल्यू की बात करें तो वैल्यू तो आपको मिल रही है कितनी? वैल्यू मिल रही है आपको पचास डिग्री। लेकिन क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या है? रिफ्लेक्स एंगल, और हमें पता है रिफ्लेक्स एंगल की वैल्यू क्या होती है, मोर देन 180 डिग्री होती है। तो ऐसे केस में क्या करोगे, 50 को आप 360 में से घटा दोगे, यानी कि वैल्यू कितनी आ जाएगी 310 डिग्री। तो जब कभी भी आपसे क्वेश्चन में रिफ्लेक्स एंगल या परावर्तित कोण पूछ लेगा तो आपको क्या करना है, अगर वैल्यू 180 से कम है तो उस वैल्यू को ही आपको 360 डिग्री में से माइनस कर देना है। और यदि आपसे एंगल करके क्वेश्चन पूछता है, रिफ्लेक्स एंगल आपको क्वेश्चन में मेंशन नहीं किया है और वैल्यू आपकी क्या आ रही है, मोर देन 180 आ रही, तो भी आप क्या करोगे, उसको 360 में से माइनस करोगे। अगर मैं बात करूं टाइम की, तो कोई भी दिया गया समय हो, आपको एंगल ज्ञात करना है तो आप आसानी से एंगल ज्ञात कर सकते हैं, कोई भी कठिनाई आपको नहीं होने वाली है। फिर चाहे हम बात करें, चलिए कुछ और यहाँ पे हम जाते जाते क्वेश्चंस को लगा लेते हैं। यहाँ पे मैं कुछ और टाइम आप लोगों से पूछता हूँ और कमेंट बॉक्स में सभी लोग कमेंट करके बताएंगे इन क्वेश्चंस के लिए आंसर, यानी कि दस बज के पंद्रह मिनट एंगल ही बताना है आपको, ध्यान रखिएगा एंगल बताना है। दस बज के पंद्रह मिनट, फिर हम ले लेते हैं सात बज के पैंतालीस मिनट और एक हम ले लेते हैं छः बज के चालीस मिनट। चलिए तो सबसे पहले बात कर लेते हैं दस बज के पंद्रह मिनट की। तो एक सुई तीन पे, दूसरी सुई दस पे, कितने डिवीजन का गैप, तो सात डिवीजन का गैप, मतलब वैल्यू कितनी आएगी, तो वैल्यू आ जाएगी 210 डिग्री। वैल्यू कितनी आ जाएगी, 210 डिग्री आ जाएगी। और अगर हम बात करें मिनट हैंड कितना चला है, 15 मिनट चला है, तो ऑब्वियस सी बात है आवर हैंड कितना चलेगा, आवर हैंड साढ़े सात डिग्री चलेगा। तो 210 में साढ़े सात जोड़ोगे तो आ जाएगा कितना, 217.5 डिग्री। और हमें पता है ये वैल्यू क्या है, मोर देन 180 है। तो हमें क्या करना होगा, हमें 360 में से इस वैल्यू को माइनस करना होगा। हमें क्या करना होगा, 360 में से इस वैल्यू को माइनस करना होगा। तो 360 में से हम कितना घटा लेंगे, 220 घटा लेंगे, यानी कि 60 में से 20 घटाओगे तो 40 और 200 घटाओगे 140 डिग्री आपको वैल्यू मिलेगा। हमें घटाना था 217.5, हमने घटाया कितना, 220। कितना ज़्यादा घटाए थे, ढाई ज़्यादा घटाए थे, तो ढाई यहाँ पे क्या कर देना है, इस बार जोड़ देना है, यानी कि वैल्यू कितनी आ जाएगी, 142.5, ठीक है। यानी कि वैल्यू की बात करें तो कितना आ जाएगा 142.5 डिग्री, यानी कि आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं 180 से ये वैल्यू क्या दिखाई दे रही है आपको, कम बनती हुई दिखाई दे रही है। क्लियर। अब हम बात करें सात बज के, चलो छः चालीस के लिए मैं ज्ञात करता हूं और सात बज के पैंतालीस के लिए आप लोग आंसर क्या करेंगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। तो छः चालीस की अगर हम बात करें तो एक सुई कहाँ पे होगी, छः पे होगी, दूसरी कहाँ होगी, आठ पे होगी। कितने डिवीजन का गैप, तो दो डिवीजन का गैप यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि एंगल की बात करें तो कितने डिग्री का एंगल बनेगा, तो एंगल बनेगा आपका 60 डिग्री, यानी कि 60 डिग्री का। अब मिनट हैंड चला है कितना, 40 मिनट, तो आवर हैंड कितना चलेगा, 20 डिग्री चलेगा। बताओ मिनट की तरफ चलेगा कि मिनट से दूर, तो क्लियरली देख सकते हैं मिनट हैंड क्या है, एक बड़े नंबर पे, यानी कि आवर हैंड मिनट की तरफ चलेगा। तो 60 माइनस बीस कर दोगे तो कितना आ जाएगा, 40 डिग्री का आपको एंगल बनता हुआ दिखाई देगा छह बज के चालीस मिनट पर। और इसकी हम, हम लोगों ने ऑलरेडी चर्चा भी की हुई है। क्लियर। तो यानी कि अगर हम बात करें क्लॉक की, तो क्लॉक में किसी भी दिए गए समय पे आपको एंगल ज्ञात करना हो तो आपको एक ही कॉन्सेप्ट फॉलो करना है कि प्रत्येक मिनट के साथ आपका क्या करेगा, आवर हैंड एक डिग्री मूव करेगा। यदि मिनट हैंड आपका एक बड़े नंबर पे है तो आवर हैंड मिनट की तरफ चलेगा, यानी कि एंगल आपका घटेगा। और यदि आवर हैंड आपका एक बड़े नंबर पे है तो क्या करेगा, मिनट से दूर जाएगा, यानी कि प्रत्येक मिनट के साथ आपका एंगल उसका आधा बढ़ता हुआ आपको दिखाई देगा, यानी कि वो आपको क्या कर लेना है, ऐड कर लेना है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात आपको ये ध्यान देने की, जब कभी भी वैल्यू आपको क्या दिखाई दे, 180 से कम दिखाई दे और आपको क्वेश्चन में पूछा गया हो रिफ्लेक्स एंगल, तो उस वैल्यू को आपको क्या कर लेना है, 360 में से माइनस कर लेना है। और जब कभी भी वैल्यू आपकी मोर देन 180 आ जाए और आपसे बोला जाए एंगल ज्ञात करने के लिए, तो आप क्या करेंगे, 360 में से उसको माइनस कर देंगे। क्यों? क्योंकि 180 से ज़्यादा वैल्यू किसकी होती है, रिफ्लेक्स एंगल की होती है। तो यानी कि क्वेश्चन कैसा भी हो, प्रश्न आपसे किसी भी प्रकार का पूछा जाए, अगर हम बात करेंगे दिए गए समय पे कोण ज्ञात करना, तो आप आसानी से निकाल सकते हैं। यहाँ पे आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। एक ही टाइम अगर हम बात करें जीरो डिवीजन का गैप होगा, एक ही नंबर पे दोनों सुइयां होंगी, तो आपका जो एंगल बनेगा वो हमेशा कितना बनेगा, मिनट का आधा, यानी कि हमने कहा चार बज के बीस मिनट पे, तो आपका एंगल बनेगा दस डिग्री का। और जब दोनों सुइयों के बीच कितने डिग्री का अंतर हो, छः, एक सौ अस्सी डिग्री, यानी कि छः डिवीजन का गैप हो, तब क्या करना है आपको, 180 में से मिनट का आधा माइनस कर देना है, चाहे फिर वो आपको, अ, जो, अ, कोण जुड़ता हुआ दिखाई दे रहा हो या फिर कोण घटता हुआ दिखाई दे रहा हो। क्यों? क्योंकि अगर कोण की वैल्यू जुड़ जाएगी तो ऑब्वियस सी बात है हमारा जो एंगल होगा वो क्या होगा, एक रिफ्लेक्स एंगल होगा, जिसको हमें क्या करना होगा, 360 में से माइनस करना होगा।
और जब कभी भी छह डिवीजन का गैप हो और आपसे क्या पूछा जाए, रिफ्लेक्स एंगल पूछा जाए, कभी भी छह डिवीजन का गैप हो, एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे समझ लीजिए, कभी भी छह डिवीजन का गैप हो दोनों सुइयों के बीच में और आपसे क्वेश्चन में पूछ लिया जाए रिफ्लेक्स एंगल, तो आपको सिंपली क्या कर लेना है, 180 में मिनट का हाफ जोड़ देना है। 180 में क्या कर लेना है, मिनट का हाफ जोड़ देना है, वही क्या हो जाएगा आपका पूछे गए प्रश्न के लिए उत्तर हो जाएगा। तो I hope कि आप लोगों ने यहाँ पे सीखा है काफ़ी कुछ। और बात करें पूछे गए प्रश्न की, तो कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। और सेशन अगर अच्छा लगता है तो कम से कम सेशन को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और जल्द ही आप लोगों के साथ मैं जुड़ने वाला हूँ कहाँ पे, टेलीग्राम ग्रुप पे, जहाँ पे हम लोग क्या कर पाएंगे, कम्युनिकेट कर पाएंगे, यानी कि आप अपनी प्रॉब्लम्स को डायरेक्टली हमारे साथ क्या कर पाएंगे, शेयर कर पाएंगे। क्लियर? तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में क्लॉक के पार्ट टू के साथ। Thank you.